तीसरी आंख के सामने हिंसात्मक कदम भारी पड़ जाता है। कुछ यही देखने को मिला मऊरानीपुर के एक पेट्रोलपंप पर, जहां सेल्समैन और एक ग्राहक के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया, जिसकी पूरी तस्वीर सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। मऊरानीपुर के लक्ष्मण दास पेट्रोलपंप पर पेट्रोल भराने आए युवक का सेल्समैन के साथ किसी बात को लेकर विवाद हो गया। इसके बाद जो कुछ हुआ वह पेट्रोलपंप पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया। बताया गया है कि उक्त व्यक्ति ने पहले अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलाया। इसी दौरान किसी बात को लेकर सेल्समैन ने उनसे कुछ कह दिया। ग्राहक को बर्दाश्त नहीं हुआ तो दोनों के बीच पहले गाली गलौज और फिर मारपीट शुरू हो गई। ग्राहक ने सेल्समैन की वहीं धुनाई कर दी। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि सेल्समैन ने पहले ग्राहक की कॉलर को पकड़ा है। इसके बाद ग्राहक ने सेल्समैन को पीट दिया। यह विवाद कुछ देर तक चलता रहा, जिसमें अन्य पेट्रोलपंप कर्मी भी मौके पर पहुंच गए और विवाद को खत्म कराने का प्रयास किया गया। फिलहाल सेल्समैन ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर मऊरानीपुर कोतवाली पहुंचकर पुलिस से कार्रवाई की गुहार लगाई, जिसके बाद पुलिस ने बाइक सवार को गिरफ्तार कर कार्रवाई शुरू कर दी है। मऊरानीपुर से Ravi Parihar की रिपोर्ट।